स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन दिया हुआ है कि the correct curve between the height और depression H of a liquid in a capillary tube and its radius is. देखो अगर कोई भी capillary tube मान लो इस तरह से है, ठीक है, और इस capillary tube में हम लोग सपोज करो इसको वाटर में डुबाते हैं, तो देखो वाटर का सरफेस एक्चुअल में ऐसा शेप का होता है और जो मरकरी का सरफेस होता है वो ऐसा शेप का होता है। मरकरी में जो थीटा एंगल होता है ना, एंगल ऑफ कांटेक्ट, वो ग्रेटर देन 90 डिग्री होता है और वाटर के केस में जो एंगल ऑफ कांटेक्ट बनता है वो लेस देन 90 होता है। और इसका कर्व कुछ इस तरह से बनता है और इसका कर्व कुछ इस तरह से, सरफेस फ्री सरफेस का शेप इस तरह से होता है मरकरी में और वाटर में। ये अंतर तुमको दोनों में याद रखना है। तो इसमें होगा rise in height in the capillary, जब कोई पतला सा ट्यूब इसमें डुबाओगे तो पानी ऊपर चढ़ेगा, और इसमें जब पतला सा ट्यूब डुबाओगे तो मरकरी नीचे दबेगा, जिसको depression बोलते हैं। तो ऊपर चढ़ने का जो रीज़न होता है ना, ऊपर चढ़ने का जो रीज़न होता है वो होता है force of surface tension. Actual में क्या है कि जो इस तरह से सरफेस तुम देख रहे हो पानी का इस तरह से, तो इसमें टेंजेंशियल एक सरफेस टेंशन का फोर्स इस तरह से लगता है, जिसका कंपोनेंट ब्रेक करते हैं तो ऊपर वाला कंपोनेंट ऐड होकर के एक फोर्स देता है जो ग्रेविटी के अगेंस्ट होता है, और इसलिए पानी ऊपर चढ़ने लगता है तब तक जब तक कि अपवर्ड जो फोर्स है वो वेट से बैलेंस ना हो जाए। तो इसमें जब हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं ना, इसका फॉर्मूला एच का, एच मतलब क्या हो गया कि जो capillary tube में जितना हाइट तक पानी राइज करेगा उसका फॉर्मूला होता है two T cos theta by rho g R. ठीक, तो इसमें तुम्हारा अ, सारा टर्म्स जो है कांस्टेंट है। टी क्या, surface tension, okay, cos theta, angle of contact, rho g constant, क्योंकि हमको एच और आर के बीच का ग्राफ बनाने बोला है तो बाकी सबको कांस्टेंट ले करके हम देख सकते हैं कि हाइट राइज जो है या height depression in case of mercury भी ले सकते हैं। तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रेडियस, ये जो ट्यूब है इसका रेडियस स्मॉल आर है, ठीक है। तो इसके बीच का जो ग्राफ होगा कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन होगा क्या? नहीं होगा। दैट मीन्स कि ये कर्व होगा, हाइपरबोलिक कर्व होगा, क्योंकि इधर एच है और इधर आर है। तो जब हमारा आर टेंड्स टू जीरो होगा तो एच टेंड्स टू इन्फानाइट, और जब एच टेंड्स टू जीरो तो आर टेंड्स टू इन्फानाइट, और इस तरह से ऑप्शन नंबर बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। Okay, thank you.